हेलो इस्टुडेंट्स मैं हूँ प्रदीप कुमार चिंग और एक बार फिर से बच्चों स्टार केरियर इंस्टिट्यूट के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं आज हम लोग बच्चों क्लास सवेंथ के पार्ट टू पढ़ने वाले हैं पिछली क्लास में हम लोग बच्चों इंटीजर्स के बारे में देख लिये थे यानि कि पुरुडांग के बारे में हम लोग अध्यल किये थे आज बच्छों लोग addition properties of integers पुरुणांग के योग के बारे में बच्छों लोग पढ़ने वाले हैं तो चलिए बच्छों आज की अपनी बढ़ाई स्टार्ट गरते हैं इसमें सबसेर पहला topic है बच्छों closure property समरत या फिर समरित गुरधर्म क्या होता है हिम बच्छों closure property integers आपको पताद वेवाएं बच्छों आप सबी लोग को पता ऊता हुआ होता है जीरो के जो right side पहुता है बच्छों क्या होता है positive numbers होती है ये सारी चारी positive numbers होती है और यह ऐसे याघे जाती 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 है जो जीरो से बच्छों बाएं तरफ हम बढ़ते हैं तो नेगेटिव नमबर सा जाते हैं और यह ऐसे आगे बढ़ती लेती है तो दाएं साइड में जाते हैं तो एक-एक संख्या बढ़ते जाती है बच्छों और बाएं साइड में जाते हैं तो एक-एक संख्या क्या होती जाती है दिरे-दिरे घटती जाती है बीच में बच्छों 0 होता है यह अपके इंटीजर में माइंड हो चुका है अब हम पढ़ कुई दोए लेते हैं सपोस्ट कर लो पर ब्रीये माइनस वन और इन दोनों का एड़ कीजिए क्योंकि एडिसन के लिए पड़ रहे हैं तो सम करेंगे दोनों ही इंटीजर गाव रही हो यह बीट है यह कुड़ांग यह नेगटिब दोनों का सम कर रहे हैं तो एक देवर पर हम बच्छों 3 रख देंगे प्लस में क्या हो जाएगा बच्छों यह माइनस 1 हो जाएगा अब यह देख रहे हैं बच्छों कि जब बाटाँच फश्ड है इसको किसी पुदानक सब्सक्राइग कियां सब्सक्राइग किसी इंठीजर फो एड़ करें बच्छों तो add करने से जो मिलेगा वो भी एक integer ही मिल रहा है किसी integer को add करने से जो sum आ रहा है बच्छों integer का total जो आ रहा है integer का total आ रहा है sum आ रहा है वो भी एक integer ही मिल रहा है यानि जब किसी पूडांग में पूडांग को जोड़ते हैं यालिके टॉक्राइब तो टरांग की मिलता है यानि कि जो अधीकट सप्रोपर्टी होती है उना प्लोजर प्लोजर करती है मुझेग हुए यानि चीज़ इंटीजर को जोड़िया मिल रहा है पर एक प्लोजर ज्या प्लजर लांने बन रहा है करती है जो इंटीजर का समय तो चलिए बच्छों मागे बढ़ेंगे अपने पढ़ेंगे कमिटेटी प्रॉपर्टी क्या होती है यह आप लोगो समझना के लिए मैंने बता दिया पुलजर प्रोपर्टी यानि यह भी इंटीजर है बीवी इंटीजर है और जो मिल गया बच् तो अपने समझें आ जाता है यह यह पुणांख है यह भी पुणांख है दनों को जोड़े तो पुणांख ही मिलिया अब हम बात करेंगे बच्चों कम्यूटेटी प्रोपर्टी दूसरी प्रोपर्टी के बारे में बात करेंगे यह तो हो चुका आपके अब हम बात करने जा रहे एं , Commutative property क्रम बीनिमे गुढ़धन क्रम बीनिमे नीमी है , crime बीनिमे यानि देखिए इसका क्या है अब हम तो पढ़ने जा रहें बच्चों क्या होती है इंदी में बच्चों इसको बोलते है क्रम बिनिमय नाम से पता चल रहा है कि क्रम आगे पीछे होने वाला है क्रम बिनिमय गुर्धर यहां पर बच्चों आप देखेंगे कि कोई इंटीजर मालने जिए A है और A में B को जोड़ दें एडिशन के अंदर पड़ रहे हैं सारी प्रोपर्टी जो है एडिशन के लिए पड़ रहे हैं इसलिए सम्में प्लस आएगा तो A प्लस B जो होना चाहिए वो B प्लस A के एकॉल होना चाहिए यदि ऐसा है तो क्रम बिनमें नहीं अंफॉल होगा अदरवाइस नहीं होगा तो चलिए एक्जांपल के दर यह समझ लेतना इसको यानि ग्रम binary में फिर से समझो बच्चों कि अगर A plus B है तो B के जावाइब ए रख दें A की जावाइब बी रख दें तो भी मांसे मोना चीए यानि A plus B की value किसके वराबर होना चीए B plus A के equal होना चीए यदि ऐसा होता है तब जाके ये कम्यूटेटिव होगा करम भीनी में होगा अदरवाइस नहीं होगा तो चलिए A की वैलू देख लेते हैं बच्चों A की वैलू है अपनी 2 और B की वैलू है बच्चों माइनस 3 अब संब कर लेते हैं बच्चों पहले निकालेंगे हम लोग A प्लस B तो A प्लस B क्या होजाएगा 2 प्लस माइनस 3 तो यह होजाएगा 2 प्लस और माइनस का मंडिप्लाई होगा तो माइनस का 3 और 2 माइनस 3 आपको होजाएगा यह माइनस 1 अब बात करेंगे B प्लस A की तो B plus A निकालेगे बच्चों तो क्या हो जाएगा B की value है minus 3 और plus में क्या हो जाएगा बच्चों 2 minus 3 और plus 2 क्या हो जाएगा minus 1 हम यहाँ पे देख रहे हैं कि जो value A plus B की आई है वो same value किसकी है B plus A के यानि दोनो value आपस में same है यानि जो addition होती है integer की बच्चों वो commutative property को follow करती है यानि commutative property भी follow करती है sum of sum of या addition of integers अगला बच्चों इतना associative property साचरे गुढ़धर अब साचरे गुढ़धर में बच्चों किने 3 integers को लेते हैं जो साचरे गुढ़धर में चलिए अब उसको समझते ही integers property आप यहाँ के इंटीजर के लिए sum of integers के लिए बच्चों हम लोग associative property associative property के बारे में देख लिएते हैं साचरे गुढ़धर इसमें concept यह होता है बच्चों A में अगर आप B प्लस C को एड़ कर दें यह same value equal होती है A प्लस B में C को एड़ कर दें यानि किसी संख्या है integer है कोई A में B और C को एड़ करके फिर इसमें एड़ करिए या A में पहले B को एड़ करिए फिर सिमेंड किजिए अगर सेम आएगा तो साथ चले गुढ़ धर्म होगा अधर वाइस नहीं होगा तो चले एक्जामपल के जड़ी समझ लेते हैं यहाँ पर A की value माल लिया आपने 1 ले लिया B की value लिया 2 और C की value लिया 3 अब यह सारे integers हैं आप देखने हैं 1, 2 और 3 सारे integers हैं वैलू पूट करेंगे A प्लस B प्लस C तो A की value यहाँ पर बच्चों हैं 1 प्लस B की value यहाँ पर 2 और C की value बच्चों 3 पहले bracket को solve करते हैं तो 2 और 3 क्या होजाएगा बच्चों यहाँ यहाँ जाएगा अब A की value कितनी है बच्चों 1 प्लस में क्या होजाएगा B की value 2 और प्लस में क्या है बच्चों C की value क्या है 3 तो 1 प्लस 2 क्या होता है बच्चों 3 और प्लस में क्या होजाएगा 3 3 और 3 क्या होजाएगा बच्चों 6 होजाएगा हम यह देख रहे हैं यहां पे कि a plus b plus c की जो value है यानि यह bracket में इधर रखिए तब add कर लीजिए चाहें इधर पहले दो को add करके फिर इस में add कीजिए दोनों की value क्या रही है अपनी same आ रही है कि associative property का formula क्या होता है addition के लिए यह addition के लिए है इसमें देखिए रांगे जो operation आ रहा है प्लस आ रहा है तो हमारा प्लस क्यों कि आप क्या बोला गया बच्छों addition addition मतलब क्या होता है बच्छों योग योग के गुड़धम के बारे में हम पढ़ रहे हैं integers के चलिए बच्छों आगे बढ़ते हैं अम लोग अम लोग पढ़ेंगे additive identity योगात्मत तत्समत एडिटिव आइडेंटिटी योगात्मत तत्समत कि योगात्मत तत्समत की बात करें बच्छों जैसे कोई number है अगर इसमें हम जीरो बच्छों add कर दें तो सेम नंबर मिलता है तो जो योगात्मत तत्समत होता है बच्छों वो क्या होता है बच्छों अपना जीरो होता है सुन्ने होता है और जो जीरो अपना युवाराइग मत तत्समत होता यारे किसी भी नंबर में जब हम 0 करते तो सेम नंबर मिल जीए एक्जांपल कह लिए आप देहिए 2 प्लस 0 तो क्या मिलेगा बच्छो 2, 3 प्लस 0 तो क्या मिलेगा बच्छो 3 यानि किसीए वैलू में इसके चेंजिंग नहीं हुरह हैं जब सम्म कर रहे हैं तो zero जो है वो क्या कहलती है बच्छो एडीटिव आइड़न्टिटी जेए जिर नंबर में कोई चेंजिंग नहीं होती है अब आज करना लास्ट टूपिक देख लेतने हैं बच्छों additive inverse योगात्मत प्रतिलोम additive inverse योगात्मत प्रतिलोम additive inverse अब देखें यहाँ पर additive inverse जैसे कोई number है examples के लिए अगर A कोई number है तो इसका additive inverse जो होगा बच्छों वो minus A होगा opposite sign कर लेंगे minus होगा तो plus होजाएगा plus होगा तो minus जैसे कि माईनस A है तो इसका additive inverse क्या होजाएगा बच्छों plus A क्योंकि जब इसको हम sum करेंगे बच्छों तो 0 आ जाएगा additive identity की बोल आ जाएगा जैसे A plus minus A करें तो यह value क्या होजाएगा A minus A होजाएगा plus minus माईनस माईनस होजाएगा और A minus A क्या होजाएगा 0 होजाएगा तो A का additive inverse योगातमक प्रतिलों क्या होगा minus A यानि किसी भी पुढांग का योगातमक प्रतिलों यानि additive universe की value जब बच्छों find out करेंगे तो जैसे 2 है तो उसका additive inverse क्या होजाएगा minus 2 plus 5 है तो क्या होजाएगा minus 5 होजाएगा योगातमक प्रतिलों यदी मान लिजी minus 2 है तो जब minus होजा तो उसको plus न बोलेंगे plus 2 additive inverse होगा लेकिन यदी plus में है तो minus बोलेंगे minus में है तो plus बोलेंगे अब आपको समझ में आ गया होगा कि additive universe कैसे रिखा लेंगे चलिए सब्स कर लिजी मैं आपसे question पूछता हूँ कि बताईए कि जो minus 3 है एक question है अपना example के जरीए minus 3 का योगातमक प्रतिलों यानि कि additive universe क्या होगा तो minus 3 का additive universe होगा बच्चों plus 3 ठीक है तरीश तरीखे से अपने additive universe find out कर लेते हैं तो चलिए बच्चों अब हम पढ़े चुके हैं आज के अपने topics में closer property, commutative property, associative property, additive property और additive universe किसके अंदर पढ़े थे बच्चों यहाँ बहिंदी में बात करें तो समरे गुणधर्म, क्रम विनिने गुणधर्म, साहचर गुणधर्म, योगातमक तत्चमक और योगातमक प्रतिलों यह सारे हम पुरणांकों की योग के लिए पढ़े अब हम पुरणांकों के गटाव के लिए अगले पाट्स में पढ़ेंगे चलिए आज का होम वर्क ले लेते हैं बच्चों आज के हम लोग होम वर्क ले लेते हैं कि अपना होम वर्क क्या होगा पहला नम्बर प्रस्टन है बच्चों इस डव्यू का फिल इन दी ब्लाइक्स खाली स्थान को बच्चों बर्ना है आपको पहला है 3 प्लस इस इक्वल टू जिवू माइनस 2 प्लस माइनस 7 प्लस इस इक्वल टू मैंने माइनस 7 प्लस तीसरा है बच्चों एट प्लस माइनस 8 इस सारी प्रोपर्टीज आप थोड़े थोड़े देर में थोड़ी देर पहले पढ़ चुके हैं उसी बेसिस पे आपको बच्चों सॉल करनी है क्वर्शन नमबर फूर्थ है आपका माइनस 51 प्लस क्या इसमें एड़ करें कि माइनस 51 ही रहे यह भी आपको लोजिक बदाई रा चुके हैं अब आपका पूर्थ पर्शन है फिफ्ट है 3 प्लस माइनस 7 प्लस 8 यह इस इक्वल टू है 3 प्लस प्लस 8 अब यहां फिर इंदी ब्लैंक से क्या बढ़ेंगे यह आपको खाले स्थान दिया गया है सिस्ट पर्शन है फिफ्ट है फिफ्ट है 3 प्लस माइनस 8 प्लस अब यहां पर ध्यान देंगे पहले ए में 3 में माइनस 8 एड़ हुआ है ब्राकेट के अंदर है प्लस में अब यहां पर क्या एड़ करेंगे और यहां पर यह है 3 माइनस 8 प्लस है यह आपको एस्ट प्रोपर्टी से मिलता दुता है उसके कंसेप्ट से आप आगे बढ़ेंगे तो इस तरीके से बचों ने अभी आपने देख लिए यहां पर कि कुछ फिलिंग दी ब्लाइंक से जो की प्रोपर्टी जो हम पढ़े है बच्चों जैसे अडिटिव इनवर्स और साथ ही साथ आप लोगों ने कमिटेटिव प्रोपर्टी देख लिया एसोसियेटिव देख लिया क्लोजर प्रोपर्टी देख लिया यानि समर्पुर धर्माजन लोग पढ़ लिए या उसके बाद क्रम बिन में साह चरे योगात प्रदिलों में यह पांच टोपिक्स हम लोग पढ़ चुके हैं उसके आधार पे बच्चों आपको हमवर्प भी दिया चुका है फिर हम मिलेगे नेक्स्ट क्लास में तो आज के लिए बच्चों आपसे विदा लेते हैं जै हित जै भारत